हेलो फ्रेंड्स, बड़ों को मेरा प्रणाम और छोटों को मेरा ढेर सारा प्यार और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Sunita SS official channel पे। तो गाइस, आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ और मस्त होंगे और मैं भी स्वस्थ हूँ। और यहाँ देख सकते हैं अभी सुबह सुबह मैं जस्ट सो करके उठी हूँ और अपना चूल्हे को जो है लिपाई करने की तैयारी कर रही हूँ। तो राख था उसको मैं निकाल रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि गोबर से पोताई करना है तो राख को निकाल लेती हूँ। बाद में निकलाने से गंदा हो जाता है, राख हड़ा जाता है ना, इसलिए तो पहले मैं राख को ही निकाल ली, उसके बाद में पोताई कर रही हूँ उसको गोबर से, उसके बाद ही खाना सब्जी पकेगा। तो देखिए इस तरह से मैं लिपाई कर दे रही हूँ और कोयला आग जलता है इसलिए मेरा चूल्हा जो है पूरा काला काला हो गया है। गोबर से लिपाई करने से भी मतलब नहीं छूटता है, काला ही दिखाई देता है, देख सकते हैं। और सुबह सुबह और यहाँ पे लाइट का भी बंदोबस्त नहीं है, थोड़ी प्रॉब्लम है तो थोड़ी साफ नहीं दिखती है, थोड़ा अंधकार अंधकार दिखाई देता है, बट मोबाइल का भी टॉर्च जला हुआ है। और इस तरीके से आज मेरा सुबह का ब्लॉग जो है वो स्टार्ट होने वाला है, तो आप लोग कंटिन्यू बने रहिएगा। और मेरे चैनल पे न्यू हैं तो बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। तो दिखाती हूँ मैं आगे का और क्या-क्या करती हूँ। तो आज मैं जो भी करूँगी फ्रेंड्स पूरा ब्लॉग दिखाने वाली हूँ, तो आप लोग बने रहिएगा कंटिन्यू। और आज तो और भी ज़्यादा ठंड लग रही है फ्रेंड्स, क्योंकि अब दिन बे दिन मतलब बढ़ते ही जा रहे हैं ठंड। तो आजकल बहुत ही अधिक ठंड लग रहा है और बहुत ज़्यादा जो है दिन में हवा चलती है, इसी कारण से रात में जो है ठंड लगता है। और जिस दिन बादल रहता है रात में उस दिन तो गर्मी लगता है रात में, बट आज जो है नहीं है बादल तो बहुत अधिक ठंड लग रहा था। फिर भी से आज मैं जल्दी उठ गई फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे को जल्दी पकाने थे खाना सब्जी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा आग जो है वो जल चुका था और मैं खाना पका रही थी फ्रेंड्स। और आज बनाने वाली हूँ से-, sem aur aalu ki recipe. तो किस तरह से गांव देहात के लोग बनाते हैं फ्रेंड्स, मैं उसी तरह से आज बना करके आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। तो पहले इसको मैं धो लेती हूँ फ्रेंड्स, आलू और सेम को धोने के बाद मैं मतलब पहले से ही प्याज काट करके रखी हूँ, हल्दी भी पिसाई करके रखी हूँ फ्रेंड्स। मैं पहले ही सारा इंतज़ाम कर ली हूँ फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैं अपना कढ़ाई जो है वो चढ़ा करके इसमें प्याज को छोटा-छोटा काट के डाल चुकी हूँ फ्रेंड्स। तो अभी ये ब्राउन कलर हो जाएगा फ्रेंड्स, तो मैं इसमें जो है सेम और आलू को डाल दूंगी। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से मैंने डाल दिया।
अब इसको मैं अच्छे से भूनूँगी फ्रेंड्स, ताकि ये अच्छे से भुना जाए सेम और आलू। उसके बाद में इसमें मैं नमक जो है वो मिला दूँगी फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं मैं नमक जो है डाल चुकी हूँ और इसको थोड़ा सा अभी भूनने के बाद, नमक डालने के बाद अभी मैं इसमें जो है छोटे छोटे पीस में काट करके रखी हुई हूँ फ्रेंड्स टमाटर, तो मैं वही डाल देती हूँ टमाटर। ये देख सकती हो फ्रेंड्स। तो अभी टमाटर को ना मैं घुलने के लिए पाँच मिनट तक मैं ढक दूँगी ताकि टमाटर जो है अच्छे से घुलेगा गाइस। तो देख सकते हैं मैं अभी इसको ढक दूँगी गाइस। तो देख सकते हैं मैं ढकने के बाद मतलब इसको निकाल भी चुकी हूँ थाली को। और देखिए पाँच मिनट के बाद मतलब टमाटर जो है वो घुलने लगा है। और यहाँ देखिए हल्दी जो है मैं डाल दी, जो पिसाई की थी खुद से वही वाला हल्दी। तो देखिए मेरा हल्दी भी भुना चुका है, ये देख सकते हैं। और इसमें देखिए मेरा सब्जी भी पक चुका है गाइस। तो ये देखिए, और उसके बाद हम लोग खाना सब्जी पकाने के बाद फ्रेंड्स मैं नहा करके मतलब नहा धुआ करके हमारी छोटी को फिर से नहलाई फ्रेंड्स। ये नहीं थी जिस टाइम पे मैं नहाने गई थी उस टाइम पे, तो इसको अभी मैं बाद में नहलाई हूँ। खेलने के लिए चली गई थी दूसरे तरफ, तो फिर बाद में आई तो फिर इसको नहलाई, बहुत अधिक गंदा हो गई थी हमारी छोटी। तो देख रहे हैं फ्रेंड्स अभी इसको जो है कपड़े वगैरह पहनाना है और ठंडी बहुत ज़्यादा है तो इसलिए वैसलीन को लगा दे रही हूँ फ्रेंड्स मैं इसको। और सर पे तेल लगा दी हूँ और इसको अभी मेरे को कपड़ा पहना करके अच्छे से तैयार कर दूँगी, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा ठंड है और आज तो धूप निकला हुआ है अच्छे से, तो उतना अधिक ठंड नहीं लग रहा है, नहाने के बाद अच्छा फील हो रहा है। तो देखिए कुछ इस तरीके से। और मैं अभी जो है आज सुबह में लिपाई करूँगी सोची थी फ्रेंड्स, लेकिन सुबह में बहुत अधिक ठंड लग रहा था आज, इसलिए मैं लिपाई करने नहीं पाई फ्रेंड्स सुबह में। तो अभी सारा काम अभी मैं मतलब नहा धुआ करके ही करने वाली हूँ, क्योंकि सुबह में बहुत अधिक ठंड लग रही थी, इसलिए मैं नहीं की पूरा काम, बस खाना सब्जी का ही हुआ और घर सब झाड़ू वगैरह लगाई, बाकी नहीं की फ्रेंड्स मैं। तो अभी वो करने वाली हूँ मैं। तो हमारी छोटी को देखिए मैं बाल वगैरह उसका सब बना दी हूँ फ्रेंड्स, और बहुत बदमाश से नहीं सुनती है बात को, मेरे को ही गाली देने लगती है फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं हमारी छोटी। तो फ्रेंड्स इसको मैं तैयार करने के बाद अभी अपने कामों में लग गई हूँ फ्रेंड्स। देख देख सकते हैं दोपहर का जो है झाड़ू लग रही है घर पे फ्रेंड्स, क्योंकि सुबह से लेके शाम तक कचरा हो ही जाता है, क्योंकि अड़ोस पड़ोस के लोग इसी में आते जाते रहते हैं। और हमारी छोटी है तो और भी बच्चे आ जाते हैं अड़ोस पड़ोस के, तो खेलते बहुत अधिक हैं, तो कचरा हो जाता है। और आज तो हमारी छोटी जो है गन्ना चूस रही थी फ्रेंड्स, तो गन्ना जो चूसी थी उसका कचरा आज अधिक है मेरे आंगन पे, वही मतलब चूस चूस के फेंक दी है यहाँ पर।
तो अभी मैं आंगन को झाड़ू लगाऊंगी, अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि गन्ना सबको चूस करके फेंक दी है और बाहर वाला आंगन है तो चलने से तुरंत जो है अच्छा नहीं दिखाई देता है, धूल बहुत ज़्यादा निकलता है। बार बार लिपाई करती हूँ फिर भी से वही हाल हो जाता है मेरा आंगन का। सोच रही हूँ इसको भी छबाई करने का, लेकिन बहुत ज़्यादा जो है ठंड यहाँ पर छाबी थी, देख रहे हैं वो भी मतलब छोटी उसको कोड़ दी है, फिर से उसको करूँगी फ्रेंड्स, मैं मिट्टी दूंगी उसमें। तो फ्रेंड्स देख रहे हैं अभी जो है ना शाम का फिर से मतलब आग वगैरह मेरे को जलाना पड़ेगा और खाना सब्जी के लिए फिर से तैयारी करना पड़ेगा क्योंकि दोपहर का टाइम आ चुका है। और अभी झाड़ू लगाने के बाद फिर से मैं अपना काम स्टार्ट कर दूंगी फ्रेंड्स, क्योंकि सुबह में तो मैं कर नहीं पाई थी लिपाई का काम, तो अभी करूंगी फ्रेंड्स मैं, ताकि वो मतलब सुबह होते तक अच्छे से सूख भी जाएगा। और इस टाइम पे ज़्यादा लोग नहीं आते हैं तो मतलब खूंदेंगे नहीं लिपाया हुआ, क्योंकि बाहर वाला बरंदा को लिपाई करना है तो आते जाते लोग जो है उसी में चल देते हैं, नहीं सूखा रहता है तो। तो अभी अच्छा टाइम है, अभी एक टाइम हुआ है और इस टाइम पे ज़्यादा लोग नहीं आते हैं, उसी टाइम पे ज़्यादा लोग आते जाते रहते हैं। तो अभी मैं इसी टाइम पे लिपाई करूँगी सोच रही हूँ और छोड़ दूँगी और सुबह तक मस्त सूख जाएगा मेरा लिपाई किया हुआ, नहीं तो उसी में चल देते हैं, कच्चा होता है तो उसका पैर का निशान जो है वो सब पड़ जाता है, चप्पल का धूल मिट्टी सब उसी में हो जाता है, सूखा भी नहीं रहता वैसे ही। तो फ्रेंड्स मैं अपना आंगन जो है वो झाड़ू तो लगा ली हूँ, अब कचरा को मैं उठा करके फेंक दूंगी। बस गन्ना वाला ही कचरा आज ज़्यादा था मेरे आंगन पे, क्योंकि हमारी छोटी ने गन्ना चूसी थी आज। तो फ्रेंड्स झाड़ू मेरा लग चुका है और मैं अपने दूसरे कामों में लग चुकी हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैं पहले डिजाइनें बनाई थी फ्रेंड्स, लेकिन ये वाला जो है ना, ये लिपाई जो है नहीं सूखा था और ऐसे ही लोग आने जाने लगे थे तो अच्छा नहीं लगने लगा था मुझे भी। बस लिपाई की उस टाइम पे तो बहुत अच्छा दिख रहा था, लेकिन सूखने नहीं पाया वैसे ही मतलब लोग आने जाने लगे, इसी में रास्ता है, बहुत लोग आते जाते हैं अड़ोस पड़ोस के, तो मतलब ऐसे ही चल दिए बिना पैर मतलब चप्पल में और धूल मिट्टी सब इसी में, तो अच्छा नहीं लग रहा था मेरे को भी। सफ़ेद वाला तो बिल्कुल भी नहीं दिख रहा था लिपाया हुआ, बस वो जो आसमानी कलर में है वही बस दिख रहा था, तो अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए मैं सोची इसको अच्छे से एक बार फिर से पुताई कर देती हूँ। अच्छा दिखता तो कुछ दिन के लिए रहने भी देती, लेकिन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, देखने में भी स्पष्ट भी नहीं दिखाई दे रहा था और बहुत ज़्यादा गंदा दिख रहा था ना, गंदा लग रहा था, इसलिए मैं सोची पुताई कर देती हूँ। आज मैं गोबर को बहुत गाढ़ करके लिपाई कर रही हूँ फ्रेंड्स, और कुछ डिजाइनें भी बना दे रही हूँ, थोड़ा बहुत, ज़्यादा तो नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत। ये देख सकते हैं इस तरीके से।
आई होप फ्रेंड्स कि आज आप सबको मेरी ब्लॉग जो है पसंद आई हो, आया होगा। और फ्रेंड्स हमारी वीडियो जो है वो शेयर कर दीजिएगा और कैसा लगता है आप लोग ज़रूर ही बताइएगा। और मैं कहीं मिस्टेक करती हूँ, कहीं गलत करती हूँ, वो भी बताइएगा फ्रेंड्स, मैं बिल्कुल वैसे ही बनाने की कोशिश करूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स मैं इस तरीके से लिपाई करते जा रही हूँ और अभी लिपाई करने के बाद मुझे और भी काम बाकी है घर पे। फ्रेंड्स सुबह से शाम हो जाता करते करते, फिर भी घर का काम कभी ख़त्म ही नहीं होता, क्या करें, करना पड़ता है फ्रेंड्स। और बहुत से ऐसे फ्रेंड्स हैं जो कि बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं, मुझे पढ़ कर के बहुत खुशी होती है। और आप लोगों से यही उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आप लोग मुझे ऐसा ही सपोर्ट कीजिए और आप लोगों का प्यार और दुलार इसी तरह बनाए रखिएगा, क्योंकि आप लोगों का प्यार और दुलार मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और आप लोगों की सपोर्ट की। तो देखिए आप लोगों की प्यार और दुलार की वजह से ही आज मेरे इतने ज़्यादा फैमिली बने हुए हैं और मुझे अच्छा लगता है आप लोगों के साथ वीडियो बना करके दिखाना, शेयर करना अच्छा लगता है, क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स में बातें करते हो हमसे और बोलते भी हो कि इस तरीके से दिखाओ, उस तरीके से दिखाओ। कुछ जगह का मिस्टेक हो जाता वो भी बताते हो कि आप ऐसा करना वैसा करना, तो मुझे और भी अच्छा लगता है। इसलिए कहती हूँ फ्रेंड्स कहीं गलत होता है तो मुझे ज़रूर बोलिएगा, जिस तरह बोलिएगा वैसे करने की कोशिश, पूरी कोशिश करूँगी फ्रेंड्स। और आप लोगों को मुझे इतनी सपोर्ट करने के लिए मैं तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया बोलती हूँ फ्रेंड्स। आप लोग ऐसा ही प्यार और दुलार बनाए रखिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स मैं जो है वो गोबर से मतलब लिपाई करके अपना जो है वो तो कंप्लीट करने वाली हूँ अभी। और पहले दिखाई थी पहले ब्लॉग में कि मैं मिट्टी से मतलब पोताई, मिट्टी से छबाई कर रही थी बाहर वाला चूल्हा के पास। तो फ्रेंड्स मैं उसको इसलिए नहीं दिखाई हूँ अभी क्योंकि उसको ना सूखने में बहुत ज़्यादा लेट लगा है और अभी तक मतलब सूखा नहीं है। हल्का हल्का भी सूख जाता तो समझ में आता, बिल्कुल भी नहीं सूखा है क्योंकि अभी जो है बादल था ना, तो इसी वजह से मैं उसको नहीं दिखा पाई हूँ आगे का, इसलिए मैं दूसरा ब्लॉग दिखा रही हूँ। जब थोड़ा बहुत सूख जाएगा तो मैं अगले वो वाला ब्लॉग दिखाऊंगी फिर से मिट्टी का, क्योंकि वहाँ का अधूरा रह गया है, पूरा नहीं की हूँ, बस एक ही दिखाई हूँ कि चूल्हा के पास मिट्टी देना है और थोड़ा बहुत दी हूँ, बस वही बाकी रह गया है। तो वहाँ बस मेरे को और भरना है, जब सूखेगा तब। तो अभी तो फ़िलहाल मौसम जो है वो ठीक हो रहा है धीरे धीरे, जब ठीक हो जाएगा अच्छे से तो फिर से मिट्टी का काम करूँगी फ्रेंड्स, क्योंकि नहीं सूखते हैं तो अच्छे भी नहीं लगते, करने का मन भी नहीं करता है। और सूख जाते हैं तो मतलब तुरंत तुरंत छाबने को भी बनता है, और नहीं सूखता है तो कच्चा कच्चा थोड़ा अच्छा नहीं लगता। और इसी में लोग आते जाते रहते हैं तो वो भी मतलब पैर से खून देंगे, कुचल देंगे, इसलिए थोड़ा सा इंतज़ार कर रही हूँ धूप का, ताकि अच्छे से निकल आए धूप तो मैं सारा अपना काम शुरू कर दूँ बनाने, करने के लिए। तो फ्रेंड्स इधर जो है मुर्गियाँ हैं और वो मतलब टट्टी कर दिए हैं तो मैं इधर का झाड़ू लगा रही हूँ फ्रेंड्स। उसके बाद में इधर का मैं लिपाई करूँगी, क्योंकि हम लोग के घर में मुर्गियाँ भी पाले हैं हम लोग तो मतलब टट्टी कर देती हैं, तुरंत तुरंत घुसते रहती हैं इधर से उधर तो भी गंदा कर देते हैं मुर्गी भी। तो इस तरह से मैं इसको झाड़ू लगा करके और अपना लिपाई फिर से शुरू कर दी हूँ फ्रेंड्स। और हमारी छोटी को नहलाई धुलाई, उसके बाद में फ्रेंड्स उसको कपड़ा पहना दी, फिर से वो खेलने के लिए निकल चुकी है, घर पे नहीं है। बस मैं अकेली हूँ, चुपचाप अकेले लिपाई कर रही हूँ आज। लेकिन आज का आवाज़ मैं इसलिए म्यूट कर दी क्योंकि मुर्गा मुर्गी जो है इस आसपास में घूम रहे हैं ना, बहुत अधिक हल्ला कर रहे हैं। जानते हैं आप लोग, मुर्गा तो टाइम टाइम पे बाजते ही रहता है, बहुत ज़्यादा चिल्लाता है, तो वही बहुत हल्ला कर रहे थे वही लोग, मुर्गी लोग, तो इसलिए मैं म्यूट कर दी आज का आवाज़ को। नहीं तो आज मैं अकेली थी, सोच रही थी कि आज का आवाज़ म्यूट नहीं करूँगी, रियल वाला ही डालूँगी, लेकिन आज बहुत अधिक मतलब अड़ोस पड़ोस के भी मुर्गियाँ आ गए थे तो बहुत अधिक हो गए थे मेरे आंगन पे आज बाड़ी साइड में, तो इसीलिए आज का आवाज़ मैं म्यूट कर दी हूँ फ्रेंड्स। तो आप लोगों को कैसा लगता है फ्रेंड्स मेरा वीडियो ज़रूर बताइएगा। और एक बात और बोलूँगी फ्रेंड्स, कुछ फ्रेंड्स बोलते हैं कि ओरिजिनल आवाज़ डालिए, क्या म्यूजिक बैकग्राउंड अच्छा नहीं लगता है तो नहीं डालूँगी फ्रेंड्स। आप लोग बताइएगा क्या म्यूजिक के देख म्यूजिक के साथ नहीं बनाऊँगी आप लोग बोलेंगे तो। अगर रियल बैकग्राउंड डालने को बोलते हैं, जो मतलब लिपाई की हूँ, झाड़ू लगाई हूँ, उसी का अगर आप लोग ऐसा ही देखना चाहते हैं तो उसी का रहने दूँगी। अगर कुछ आवाज़ आ जाता है तो उसको म्यूट करके मेरा डाल दूँगी, म्यूजिक बैकग्राउंड नहीं डालूँगी। आप लोगों को नहीं पसंद है तो आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसा पसंद है, तो मैं उसी तरह से बनाने की कोशिश करूँगी फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत लोगों को म्यूजिक पसंद होता है, बहुत लोगों को म्यूजिक पसंद नहीं आता है, रियल देखने का मन करता है। तो फ्रेंड्स मैं दोनों कोशिश करूँगी, लेकिन आप लोग बताइएगा कि आप लोगों की क्या इच्छा है, क्या राय है, क्या देखने की देखने का मन करता है, तो आप लोगों से मैं जानना चाहती हूँ, क्योंकि मुझे कमेंट्स में बोल बोला गया है कि मतलब रियल वाला बैकग्राउंड ही डालो जो झाड़ू पोछा करती हैं उसी का। इसलिए मैं इस तरह से पूछ रही हूँ फ्रेंड्स कि आप लोगों को म्यूजिक बैकग्राउंड वाला अच्छा लगता है या फिर जो लिपाई पोताई कर रही हूँ उसी का बैकग्राउंड डालूँ, तो आप लोग ज़रूर ही बताइएगा इसको, क्योंकि मैं इसके वजह से बहुत ज़्यादा जो है कन्फ्यूज़न में हूँ। मैं सोच रही थी कि आप लोगों से पूछूंगी, बट आज मैं पूछ ही दी फ्रेंड्स। तो आप लोग उम्मीद है कि आप लोग ज़रूर बताइएगा कि क्या पसंद है, तो मैं उसी तरीके से बनाने की कोशिश करूँगी। तो फ्रेंड्स मेरा जो है ना ऊपर का बरंदा जो है वो लिपाई हो चुका है और नीचे जो है किनारे किनारे का ना तो बस वही वाला बाकी रह गया है। और इसमें कुछ डिजाइनें बनाए थे तो उसी का डिज़ाइन जो है वो दिखाई दे रहा है। लिपाई की हूँ फिर भी से, अभी एक बार लिपाई की हूँ, जब तक दो तीन बार लिपाई नहीं होगा तब तक मतलब ये कलर जो है वो नहीं जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा मैं गाढ़ करके लिपाई कर दी थी फ्रेंड्स। पहली बार बनाई थी तो पता नहीं था कि मैं इसको पतला करूं या फिर गाढ़ करूं, तो बहुत अधिक गाढ़ करके लीप दी थी और इसका जो है कलर बहुत अधिक दिखने लगा था। बस इसी का दिख रहा था और दूसरा की थी उसका बहुत कम था क्योंकि वो पतला था, इसलिए अच्छा नहीं लग रहा था। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मैं इस तरह से अपना लिपाई जो है वो मैं कंप्लीट करने वाली हूँ। ये देख सकते हो बस किनारे का ही बाकी रह गया था। तो फ्रेंड्स अभी इसके बाद जो है मेरा ब्लॉग बस अपना घर का ही काम है जो शाम का है बस वही है। तो फ्रेंड्स आज का ब्लॉग मेरा यहीं तक है। आप लोगों को कैसा लगा?